तो गाइस स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो में, और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं क्या फाइनली बैड ब्लड में हमारे jimmy uso का return हो सकता है और क्या वो यहां पर हमारे ओरिजिनल ट्राइबल चीफ यानी roman reigns को ज्वाइन करने वाले हैं। तो उसी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, वीडियो में एंड तक बने रहिए।
तो मेरा नाम है अमन, आप देख रहे हैं Wrestle Bug. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइस जैसा कि हम देख रहे हैं कि बैड ब्लड में एक तरफ Roman Reigns and Cody Rhodes होने वाले हैं, वहीं दूसरी तरफ Solo Sikoa and Jacob Fatu होने वाले हैं। और मुझे लगता है कहीं ना कहीं यहाँ पर bloodline Roman Reigns and Cody Rhodes पर हमें भारी पड़ते हुए नजर आने वाली है, क्योंकि कहीं ना कहीं ब्लड लाइन को यहाँ पर नंबर गेम्स का फायदा मिलने वाला है। उनके साथ यहाँ पर टामा टोंगा भी हैं, टोंगा लोआ भी हैं, तो कहीं ना कहीं हो सकता है यहाँ पर ब्लड लाइन बैड ब्लड में Roman Reigns and Cody Rhodes पर भारी पड़ते हुए नजर आए, जहां पर हमें इनकी इन्वॉल्वमेंट भी यहां पर देखने को मिल सकती है। और फिर इसी दौरान हो सकता है कि हमारे jimmy uso का वहां पर return हो जाए, जो कि यहाँ पर roman reigns की मदद करे, जिसके बाद Roman Reigns and Cody Rhodes को जीत मिले। रिसेंटली यहाँ पर rikishi की तरफ से भी एक ट्वीट आया था जिससे कि ये लग रहा था कि jimmy uso यहाँ पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, लेकिन उसके बाद एक और रिपोर्ट आई जहाँ पर उनका कहना था कि भाई jimmy uso यहाँ पर बिल्कुल ही ठीक है। तो ऐसे में अब लग रहा है कि काफ़ी जल्दी यहाँ पर jimmy uso का return होने वाला है। और वैसे तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई को कोडी रोड्स की जगह jimmy uso को ही डालना चाहिए था, लेकिन पता नहीं डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने क्या सोचा और कोडी रोड्स को यहाँ पर roman reigns के साथ मिला गए। और बैड ब्लड में हमें एक और ट्विस्ट देखने को मिल सकता है। हो सकता है वहाँ पर roman reigns कोडी रोड्स पर अटैक कर दें, जहाँ पर पहले तो ये मैच जीते हैं और उसके बाद एंड में कोडी रोड्स पर अटैक करें, क्योंकि हमें पता ही है कहीं ना कहीं आगे जाकर roman reigns Cody Rhodes की चैंपियनशिप के पीछे तो जाने वाले हैं। ऐसे में हो सकता है कि मैच के एंड होने तक roman reigns Cody Rhodes का साथ दें, क्योंकि उन्होंने यहाँ पर कोडी रोड्स से वादा किया है। लेकिन जैसे ही मैच एंड हो और ये दोनों मैच जीत जाएं, उसके बाद हो सकता है कि roman reigns हमें यहाँ पर कोडी रोड्स को एक स्पीयर लगाते हुए नजर आ जाएं। लेकिन अगर jimmy uso भी यहाँ पर return कर जाते हैं तो कहीं ना कहीं ब्लड लाइन की स्टोरी लाइन में काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेशन हमें देखने को मिलेगी। सो गाइस आज की वीडियो बस यहीं तक थी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।